दोस्तों नमस्कार, मैं आपका साथी लक्ष्मीकांत पंडित और तत्काल टाइम न्यूज़ के लिए मैं आपका स्वागत करता हूँ। सर्वप्रथम पहले आप सभी को <clears throat> हनुमान जयंती की शुभकामनाएँ। जी हाँ, पवन पुत्र हनुमान जी का स्मरण करते रहें और उनकी शक्तियों का भी ध्यान करें, अपनी शक्तियों का भी ध्यान करें कि आप किस तरह अनुशासन में रहकर, डिसिप्लिन रहकर इस कोरोना लॉकडाउन में कोरोना महामारी का सामना कर सकते हैं। दोस्तों आज हम दो तीन खास मुद्दों पर यहाँ बात करने वाले हैं। <clears throat> पहला मुद्दा चूँकि खुद ही छिड़ गया है हनुमान जयंती का, तो दोस्तों भगवान हनुमान हमारे आराध्य रहे हैं, रामायण में महत्वपूर्ण पात्र रहे हैं और उनका हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। हम उनको रोज़ याद करते हैं, उनकी शक्तियों को याद करते हैं, उनके सामर्थ्य को याद कर सकते हैं और उनकी जो आशीर्वाद देने की सामर्थ्य है उसको याद करते हैं। शक्ति हो, बलवान हो, और कहा जाता है कि मंगलवार को जन्मे है, मंगल ही करते हैं। तो आज विशेष प्रार्थना आप सब उनके लिए करें, <clears throat> उन सब के लिए करें भगवान से कि ये सब जल्दी स्वस्थ हो जाए। भगवान आपकी जो भक्ति हमने इतने सालों साल करी है उसका फ़ायदा हमें मिल जाए और हम ताउम्र आपकी ये भक्ति करते रहेंगे, आपका अनुसरण करते रहेंगे। तो यह तो ही हनुमान जयंती की बात। अब हम दूसरी बात करते हैं आर्थिक स्थिति की। जी हाँ, आज आपको और हमको सभी को एक लंबा समय हो गया घर में रहते हुए। मुझे नहीं पता कि कितने लोग नौकरी पेशा है, कितने दिहाड़ी पे जाते थे या कितने कंसल्ट थे, जो भी हो, कहीं ना कहीं हम सबको एक आर्थिक स्थिति जो है गंभीर का सामना करना पड़ सकता है और इसके लिए भी हमें मानसिक रूप से तैयार रहना पड़ेगा। दोस्तों देश ही नहीं पूरे विश्व में ये स्थिति है। अमेरिका का हम स्थिति देख रहे हैं, स्पेन की देख रहे हैं, इटली की देख रहे हैं। अब तो हमारे पड़ोस में पाकिस्तान में भी एक बड़ी तादाद हो गई है, नेपाल है। तो दक्षिण एशिया से लेकर यूरोप और लैटिन अमेरिका तक, ब्राज़ील तक की खबरें आ रही है, मैक्सिको तक की खबर आ रही है। मतलब पूरे विश्व में कोरोना का एक अपना कहर चल रहा है, वो चल रहा है। और उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद में हम ग्लोबल फैमिली हो गए। जी हाँ, यदि दुनिया के किसी कोने में कुछ घटित होता है तो उसका असर हमारे यहाँ पड़ता है। और ग्लोबल विलेज की अवधारणा अब आर्थिक दृष्टि से सबको कमज़ोर करने वाली, क्योंकि सभी का व्यापार व्यवसाय पूरी दुनिया में संचालित होता है। तो इसके लिए हमको मानसिक तौर पे तैयार रहना होगा अगले डेढ़ दो साल के लिए कि हमें आर्थिक कटौतियाँ करनी है। और आ, मुझे लगता है कि कुछ ही दिनों बाद भारत सरकार भी शायद आर्थिक आपातकाल तो नहीं, लेकिन हाँ आर्थिक कठोर नीतियों का ज़रूर आपको याद दिलाएगी और कुछ ऐसे खर्चे कम करवा सकती है या आपसे अनुदान ले सकती है, जिससे कि देश में चिकित्सा सुविधा और मरीजों का इलाज हो सके और देश एक व्यवस्थित रूप से ढंग से चल सके। तो उम्मीद है कि हम जितना सहयोग कर सकते हैं करेंगे, क्योंकि हर व्यक्ति की स्थिति अपनी सामर्थ्य अनुसार होती है, उसकी नौकरी होती है, उसका जमा पूंजी होती है, उसका परिवार होता है, ये सब आप भली भांति जानते हैं। तीसरा मुद्दा अभी तो फ़िलहाल भारत सरकार एश्योर कर रही है, लेकिन भारतीय परंपरा हमारी सहेजने की कुछ ज़्यादा ही रहती है, इसलिए हम संकट काल में एक चीज़ के उपयोग को चार बार ज़्यादा सहज लेते हैं और उसी के कारण ही होता है कि जो आर्टिफिशियल जैसे कहते हैं कृत्रिम संकट पैदा हो जाता है, उससे स्थिति बिगड़ जाती है। तो आप सभी से अनुरोध है कि आपको जितना अनाज लगता है, जितना सामान लगता है उतना ही लें, बाकी आप अन्य लोगों के लिए छोड़ दें, क्योंकि बाकी भी जो लोग हैं वो आपके ही देश के, प्रदेश के नागरिक हैं, शहर के नागरिक हैं, इवन आपके मोहल्ले में रहते हैं, आपके पड़ोसी जो बरसों बरस आपका साथ निभाते आए हैं। मुझे नहीं लगता कि आप इस प्रकार के अनैतिक काम को बढ़ावा देंगे। व्यापारियों के लिए हमने पहले भी बात करी थी कि भाई आप लोग मुनाफा बाद में भी कमा सकते हैं, आपकी एक दुकान दूसरी दुकान भी हो सकती है, लेकिन जब होगी जब आप खुद भी रहेंगे और आपका सामान खरीदने वाला भी रहेगा। जी हाँ, आज संकट दोनों पर है। यदि आप नहीं रहेंगे तो दुकान कौन संभालेगा और दुकान रहेगी तो सामान लेने वाला रहेगा तो आपको मुनाफा कैसा होगा। तो इस संकट की घड़ी में व्यापार को व्यापार ही समझे, इसको धर्म की तरह ले, इस धर्म कांटे की तरह ले, जितना लगता है उतना ही भाव ले और सरकार की और नागरिक की मदद करें। एक बात जो कि पुरानी पीढ़ी के लोग जानते हैं, एक हम लोग के लिए ये युग संधि है, क्योंकि पहली बार ये सामना कर रहे हैं जो इस भारत में रह रहे हैं और चाहे पत्रकार हो, व्यापार व्यवसायी हो, युवा हो, बुजुर्ग हो, सभी के लिए कोरोना जैसे महामारी का संक्रमण का ये संकट झेलना पहली बार हो रहा है, क्योंकि इसके पहले न सरकार को इसका आइडिया था न हमको। तो ये सभी के लिए पहला अवसर है, इसलिए जब भी आप मौका लगे इस पहले अवसर को ही जानकर से समझे कि आपको ही अपनी भूमिका निभानी है। आ, मुझे याद पड़ता है कि उन्नीस सौ पैंसठ में जब भारत पाकिस्तान युद्ध युद्ध हुआ था, तब लाल बहादुर शास्त्री जी ने कहा था कि एक समय आपको भोजन लेना है ताकि अनाज हो सके। उस समय हरित क्रांति हमारे नहीं हुई थी और काफ़ी संकट के थे। उन्नीस सौ पैंसठ आप उम्मीद कर सकते हैं कि कैसा रहा स्थिति रही होगी। खैर, उस समय लोगों ने शास्त्री जी का कहना माना और सोमवार का, बुधवार का, जिसको जो भगवान अच्छे लगते थे उनके आराध्य में उन्होंने वो एक समय भोजन का उपवास शुरू कर दिया और जो सालों साल आज तक कायम है उसको आज एक श्रद्धा भक्ति में बदल गया है। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको उपवास करना शुरू करना है, लेकिन हाँ, इस प्रकार की कोई चीज़ आपका देश यदि आपसे माँगता है तो आपको उसकी पूर्ति करना पड़ेगी, क्योंकि आप हो तो देश है और देश आपसे ही है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज हनुमान जयंती के दिन जब आप भगवान से स्मरण करेंगे तो इन सब स्थितियों का भी आकलन करेंगे और अपने निवास पर एक लॉकडाउन की जो कर्फ्यू उसका पालन करते हुए। एक चीज़ और मैं आपसे कहना भूल गया था जो अभी मुझे याद आई है कि हम इंदौर वासी, खासकर इंदौर वासियों की बात कर रहा हूँ कि हमने लगातार तीन बार स्वच्छता में प्रथम स्थान प्राप्त करा। जी हम जानते हैं कि कैसे डिसिप्लिन रहना है, कैसे स्वच्छ रहना है, तो इस स्थिति में हम कैसे डावाडोल हो रहे हैं। जी हाँ, इंदौर में कई कलाकार दिए हैं, कला के क्षेत्र में माहिर है, इंजीनियर के क्षेत्र में माहिर है। खाने पीने के में तो हमारी स्थिति खैर बहुत अव्वल है, हम सबसे अलग खाते हैं, सबसे अच्छा खाते हैं, सबसे स्वादिष्ट खाते हैं। तो ये हमारी खासियत हमको सबसे अलग बनाती है और यही मैं इंदौर वासियों से करता हूँ कि इस स्थिति में आपका आत्मविश्वास कैसे डोल रहा है? कुछ समय के लिए अपने आप को संयमित करिए, डिसिप्लिन रहिए। देखिए आपका इंदौर फिर खुशहाल हो जाएगा, आप फिर पोहे जलेबी फाफड़े खाएंगे, फिर कचौरी खाएंगे। लेकिन भगवान के लिए कुछ समय अपने आप को संयमित रखें, सरकार का प्रशासन का सहयोग करें और मानवता बनाए रखें। खास आपकी मानवता ही इस शहर को जिंदा रखेगी। आपने मुझे इतना सुना, आप सबका धन्यवाद। उम्मीद है कि हम लोग फिर एक बार खुशहाल स्थिति में मिलेंगे और जोर शोर से इंदौर के जयगान करेंगे। धन्यवाद।